काफी लोगों को हमारे पास लाया जाता है कि उनको भांग की या गांजा की इल्लत है आपको बताएं कि हमारे महराष्ट में तो देहातों में बहुत लोग भांग या गांजा के एडिक्ट है तो इसके वारे में आज मैं बात करूंगा वैसी कैनाबीस प्लैंट है कैनाबीस की मतलब एक पहुदा रहता है उसके पत्तें से या उसकी जो स्केल्स निकलते वहां से यह भांग या गांजा तैयर किया जाता है मैरिजुदा, वीड चरस, हशीष इसको आपनी नाम सुना हूँगा कि वी्ड का अडिक्शन है खशीष का है चरस का है भांग का है या गांजा का है यह सब एक ही है उसमें कांसेंटरेशन अलग अलग रहता है कि सबसे कम आता है मतलब होली या महा शुरातर यह इसा बोला जाता है लोगों को अच्छा नशा चाड़ता सी होता यह कैना मिसा इसमें is तो आपको कितना चड़ेगा कितना घातक है तो यह आप लेते हैं तो आपको बहुत उच्छा आता है यूफोरिया टाइप जैसा अंदे टॉप अब दो वर्ल आपकी एकागरता नहीं होती आपको टाइम का हैसास नहीं होता नशाय चड़ता है उसका कुछ लोगों को नीन आती है कुछ लोगों को बहुत ही रिलाक्स फिल करते हैं लोग एकदम रिलाक्स टेंशन फ्री स्ट्रे जादा होता है जब भांग लेते हैं या गांजा लेते हैं तो उसमें बहुत अच्छा लगता है लोगों को और फिर उसमें मजा भी आता है इसके साइड इफेक्ट भी है जैसे दिल की गति बढ़ जाती है तो आप सो जाएंगे आपकी प्रोड़क्टिविडी कम हो जाएं गांजा जो स्मोक करते हैं और उनको बहुत मजा आता है मगर जब एडिक्शन हो जाता है तो उसके बिना रहा नहीं जाता है वो तो होई चाहिए होना ही होना है और फिर बाद में यह करता है है हलुसिनेशन मतलब ऐसी आवा जाती है कोई आ रहा है कोई आखों की सामने को दिखा जाता है कि लोग आ रहे मार रहे या लोगों को लगता है कि अपने पीछे को लग रहा है लोग आकरम हो जाता है बहुत गुस्सा आ जाता है मार पीट करेंगे और जिनको भांग की लद है उनमें ज्यादा मांसिक बिमारिया दिखाई देती है मांसिक बिमारिया का बहुत ज्यादा होता है, तो अभी इसमें करना क्या है, यह जो लोग है यह खुद तो आती नहीं, टीटमेंट करने के लिए, उनको लाया जाता है, क्योंकि बहुत गारून हो जाते हैं, मेरे पास में जब लुको लाते हैं, तो चेंड डाल के पकड़ पकड़ के भाउन के लोगों को लाजाता है क्योंकि इत्पे works जाता है शात बेंशों नेन देते उनका खांब बहुत अच्छा रहता निये तो उनको सलाइन देतेए तॉनिक्स विटामिन्स वो दिये जाते हैं और उनको पहले नीन दी जाते हैं एक बार उनको 24 गंडे 48 गंडे की नीन अच्छी हो गई और उसका असर उतर गया तो फिर अच्छा लगने लगता है अब इसमें ऐसा होता है कि लोग इतनी वाइलन्ट हो जाते हैं और कुछ से एक हॉस्पिटल है जहां रिलेट उसके साथ में पेशन को रखते हैं और दूसरा हॉस्पिटल है जहां रिलेट उसके अलावा पेशन को अकेले रखते हैं तो फिर वो उसको महना बर रखते हैं उसको साइको थेरपी कांसिलिंग करते हैं उसको भजन किरतन में समया जात जाता है और काफी सारा उसका कॉंसली होने के बाद में पूर ड्रक फ्री हो जाता है तो यह हमारा रियाप सेंटर है जिसका नाम है आश्या किरन क्लिक और जो क्योंकर हॉस्पिटल इसमें रिलेट उसके साथ में लोगों को रखते हैं यह एडिक्शन भांग का हो गांजा का ह मेरी जो आना चरस जो भी है वो है तो सब एक ही मंगर जैसे चरस और हशीश इसमें ज्यादा कॉंसेंटरेशन होता है तो उनको छोड़ना बहुत ही मुश्किल हो जाता है तो जैसे ही माबाब को मालूम पढ़ेंगा या पत्नी को मालूम पढ़ता है कि यह गांजा ले रहा है तो तुरें डॉक्टर के तरफ लाना चाहिए क्योंकि यह बहुत खतरनाक बात में शावित हो सकता है इसका हिलाज करना बहुत जुरूरी है और इसका हिलाज करके लोग पूर्व अपना पूरा पूर्व आईश्य अपनी जिन्दे की फिर से जी सकते है यह आपको अच् आपका ख्याल रखिएगा लोगों का ख्याल रखो अपने परिवार का ख्याल रखो क्योंकि आप बहुत बहुत मुल्यों थेंक यू बेरी मच्च अपना मुल्यूं